दाई साल पहले शादी हो गई साहब मेरी दाई साल में उसने मुझे इतना ग्यान दे दिया जो रिशियों को करोडो जन्मों की तपस्या के बाद प्राप्त नहीं होता नहीं नहीं शादी मैने डॉक्टर प्रवीन शुकला जी को फोन किया ये सीनियर पती है मैंने इन्हें फोन करके पूछा मैंने बाई साथ मुझे कोई ऐसी टेकनिक बता दो कि मैं अपनी बीबी का जनम दिन कभी न भूलू इन्होंने मुझे जबाब दिया अगर बात समझा जो जिनने बात समझाए वो हाथ कड़े करके तालिया बजा देना केवल वो ही बजाना जिने समझाए एडवांस पेमेंट नहीं मैंने गा भाई साथ मुझे कोई ऐसी टेकनिक बता दो कि अपनी बीबी का जनम दिन कभी न भूलू बोले एक बार भूल जा तो मैं समझ गया आगे सुक से जीवन कैसे जीना है साथ ऐसे ऐसे सवाल करती है दुनिया में कोई माई कलाल जवाब नहीं दे सकता पिछले दूनों मेरा जनम दिन आया तो आके मुझसे पूछने लगी जानू मैं तुम्हें बढ़े पर क्या गिफ्ट दूँ मका तुमेरी बात सुन लिया कर गर में हस बोल कर रह लिया कर कभी है महमान लोग आ जाएं तो इनकी इज़त कर लिया कर इतना बहुत है अगली ने दो मिनिट तो सोचा जी फिर बोली ना मैं तो गिफ्टी दूँगी तो हमारा काम गिफ्ट से ही चल रहा है साथ वो भी करती है जो वो करना चाहती है अच्छा आदमी अपने घर के कलेज फिर भी जहल लेता है समस्या तभी आती है जो महमान आ जाते है पिछले दुनों आपके विधायक जी मेरे घर आए मैं अपनी पत्नी के साथ खड़ा हुआ था देखकर भावु को गए बोले चिराग जेन तुम्हारी जोडी तो राम सीता जैसी है मैंने का जी खाक राम सीता जैसी है ना यो धर्ती में समाती ना इसे कोई ठाके ले जाता हम जानते हैं ना हमारे साथ क्या हो रहा है यह नियम है बाद में यह नियम टूट न जाए इसले इस कारेकरम को सुबह सुबह निप्टा लिया जाता है आदमी जगडा करके कामदंदे पर निकल जाता है औरत घर में कुड़ती रहती है सुबह के इतने से कलेज को शाम तक इतना बड़ा बना लेती है अब वो एक भाई सब जगडा करके निकल गए इससे पेमेंट लेनी है उसका माल जाना है इसका चेक आना है इसमें सुबह का जगडा भूल गए शाम को मौसम थोड़ा रोमेंटिक हुआ भाई ने घर पर फोन किया डार्लिंग डिनर में क्या बना रही हो अगली तो भरी भरी थी जी बोली जहर बोले अच्छा मैं लेट आऊंगा तू खा के सोजईयो यह हमारी परसनल मेनेजमेंट है दिन में भीस बार ताने देती है सहाब आपको आप सबको भी देती होगी अगर सचो तो बता देना दिन में भीस बार कहती है तुमने मेरी जिंदगी नरक बना दी कोई ढंका मिला होता तो मैं कितनी खुश रहती एक दिन मैंने यहीं लपक लिया मैंने का देखो मनुष्य यदि प्रसनल रहना चाहे तो प्रसनलता उसके भीतर होती है बाहर की स्तितियां उसके सुख और दुख में जिम्मेदार नहीं होती वो बोली कैसे मैं सिद करता हूँ और अगर तर्क अच्छा लग जाए सच्छा लग जाए तो मजे लेना मैंने का इन महिलाओं को आप सोर्ग में भी छोड़ दो इससे बढ़िया जगे तो नहीं बनाई जी वीर जी वहाँ पे इनकी कोई सहेली मिल जाए पहला समवाद क्या होगा अब सरा को देखा देखियो ड्रेसिंग सेंसी नहीं कैसे कैसे कपड़े पहनती एक हम साहब हमें आप नरक में भी छोड़ दो वहाँ हमारा कोई दोस्त मिल जाए एक ही वाग पुछेगा यम्राज की वेटी देखी